Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो मित्रों, अब हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं REAL ANALYSIS. REAL ANALYSIS में आज हम सीरीज़ के कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट के बारे में पढ़ेंगे कि कैसी सीरीज़ यानी कैसी श्रेणियाँ कन्वर्जेंट सीक्वेंस होती हैं। पहले तो सीक्वेंस भी आएगा, फिर सीरीज़ आएगा। तो पहले कैसे सीक्वेंस कन्वर्जेंट होते हैं <clears throat> और कैसे सीक्वेंस डाइवर्जेंट होते हैं, और फिर कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट के अलावा ऑसिलेटरी सीक्वेंस भी हुआ करते हैं, वो किस टाइप से ऑसिलेटरी हुआ करते हैं। ओके, देन इसके बाद हम कन्वर्जेंट ऑफ सीरीज़ पढ़ेंगे, जिसमें हम पॉजिटिव टर्म्स की कन्वर्जेंस देखेंगे। ओके, कि किस तरीके से पॉजिटिव टर्म्स की जो सीरीज़ होती हैं वो कन्वर्जेंट हुआ करती हैं, और उनके लिए जो हम टेस्ट लगाते हैं चेक करने के लिए कि कन्वर्जेंट हैं कि नहीं हैं, उनके लिए हम कुछ टेस्ट लगाएँगे, जिसमें आपके पास में एक COMPARISON_TEST होता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं लेक्चर के अंदर। ये इसका लेक्चर का पार्ट वन है, तो यहाँ पर <clears throat> एक तरीके से इसका पार्ट वन है। इसके अलावा भी हमने एक कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट पर लेक्चर्स बनाए हैं, बट उसमें थोड़ा सा हाई लेवल पे चले गए हैं हम। तो इसमें हम कोशिश ये कर रहे हैं कि एकदम बेसिक से, बीएससी लेवल से भी कह लीजिए कि बिल्कुल छोटे लेवल से आपको समझ में आए। तो आई बिलीव इस वीडियो को मैं पार्ट वन यानी कि लेक्चर वन मैं कह सकता हूँ। तो आइए देर ना करते हुए लेक्चर की शुरुआत करते हैं मित्रों। सबसे पहले <clears throat> कन्वर्जेंट सीक्वेंस क्या होता है। ओके, कन्वर्जेंट सीक्वेंस क्या होता है? एक सीक्वेंस, सीक्वेंस को यहाँ पर किस किस तरीके से नाम देना है आपको, ए एन। ये सीक्वेंस का सिंबल है, इधर दोनों तरफ इसके ये निशान रहेंगे और ए एन। ओके, सो तो इस सीक्वेंस को किससे डिनोट करते हैं इस चैप्टर में, ए एन। अगर आप केवल ए एन बोलते थे तो ये एंथ टर्म को बताता था, बट अगर आप ए एन ये लगाएँगे तो ये सीक्वेंस को बताएगा। ओके, तो if a sequence A N has a finite limit L, अगर कोई सीक्वेंस uh, है और वो चलते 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 फाइनाइट लिमिट एल कहीं पर जा करके रुक रहा है। Okay, if a sequence A N has a finite limit L, we can say that A N converges to L, A N converges to L. एक तरीके से और ये कहिए कि अगर सारे टर्म को जोड़ करके, <clears throat> अगर किसी सीक्वेंस के सारे टर्म को जोड़ करके वो किसी एक निश्चित पॉइंट, निश्चित नंबर एल की तरफ कॉन्सेंट्रेट हो रहे हैं, कॉन्सेंट्रेट हो रहे हैं, तो ऐसे सीक्वेंस को आप क्या बोलते हैं, कन्वर्जेंट सीक्वेंस बोलते हैं। ठीक है ना, मतलब वो सारे नंबर सिमट करके किसी एक पॉइंट की तरफ जाके सिमटते हैं, तो ऐसे सीक्वेंस को हम कन्वर्जेंट सीक्वेंस बोला करते हैं। अगर सभी का जो सम है एक निश्चित पॉइंट की तरफ जाकर के सिमटता है तो ऐसे सीक्वेंस को हम कन्वर्जेंट सीक्वेंस बोला करते हैं। Divergent sequence, a sequence is said to be a divergent if it does not have a finite limit. एक ऐसा सीक्वेंस जिसकी फाइनाइट लिमिट, मतलब यदि हम करें limit n tends to infinity और ए एन जो इसका एंथ टर्म है, यदि हम उसकी लिमिट निकालें तो उसकी एक फाइनाइट लिमिट आपको नहीं निकलेगी, उसकी एक नॉन फाइनाइट लिमिट आपको निकलेगी। मतलब उसका जो सम जाएगा वो एक तरीके से निश्चित दिशा में बिंदु में जाके नहीं कंसंट्रेट होगा। ओके, फैलेगी ये सीरीज़, ऊपर की तरफ फैलेगी या नीचे की तरफ फैलेगी। तो ऐसी सीरीज़ को हम, ऐसे सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं, डाइवर्जेंट सीक्वेंस बोलते हैं। इसकी कोई फाइनाइट लिमिट नहीं होती, it having a non finite limit. तो यदि मैं डायग्राम से बात बताऊं कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट सीक्वेंस की, थोड़ा सा समझिए। आपने देखा होगा फिजिक्स में एक लेंस हुआ करता है जिसका नाम होता है कॉन्वेक्स लेंस। तो जो कॉन्वेक्स लेंस होता है वो अपने के ऊपर जितनी भी रेज आती हैं, चाहे वो कितनी भी रेज होती हैं, उनको जा कर के एक निश्चित बिंदु पर जा कर के समेट देता है। ओके, तो यहाँ पर मान लीजिए इस आइडिया को समझने के लिए कि ये फाइनाइट पॉइंट है एल, तो इसी तरीके से अगर हमारे पास कोई एक कन्वर्जेंट सीक्वेंस है तो उसके सभी जो ए, मतलब कहना चाहिए सिग्मा एस एन कह लो जिसको आप, तो equals to sigma A N, मतलब सारे पॉइंट्स का जो सम है वो एक फाइनाइट वैल्यू पर जाकर के सिमट जाएगा, that is called convergent sequence. और दूसरा जो कॉन्वेक्स होता है वो डाइवर्जेंट होता है, क्या करता है, जो रेज उसके ऊपर आती हैं ये इसको इस तरीके से और इधर उधर फेंक देता है, तो वो किसी फाइनाइट पॉइंट की तरफ नहीं जाती हैं, उनमें बिखराव हो जाता है बहुत। तो इस तरीके से ये जो सीक्वेंस बनता है ये इनफाइनाइट सीक्वेंस होता है। कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट के अलावा एक सीक्वेंस होता है ऑसिलेटरी सीक्वेंस। ओके, कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट सीक्वेंस के अलावा एक सीक्वेंस होता है ऑसिलेटरी सीक्वेंस। जैसे कि मैं आपके पास, तो ऑसिलेटरी सीक्वेंस कैसा सीक्वेंस होता है, एक ऑसिलेटरी सीक्वेंस ऐसा सीक्वेंस होता है कि जिसकी वैल्यू जो होती है ना कन्वर्जेंट होती है ना डाइवर्जेंट होता है, मतलब जो ना तो सिमटता है और ना तो फैलता है। ओके, ना ये कन्वर्जेंट होगा ना ये डाइवर्जेंट होगा। अब तो a sequence A N is said to be oscillatory if it neither convergent nor divergent. Oscillatory sequence दो प्रकार का होता है, एक oscillatory finitely and oscillatory infinitely. Okay, तो दो प्रकार का सीक्वेंस होता है, oscillatory finitely and oscillatory infinitely. थोड़ा सा बात करेंगे इसमें मैं डिटेल में भी थोड़ी। According to the it is bounded और अनबाउंडेड। देखो जो ऑसिलेटरी फाइनाइटली होगा ना वो बाउंडेड होगा, वो क्या होगा, बाउंडेड होगा। एक एग्जांपल देता हूँ आपको मैं, जैसे मान लीजिए मैं एक सीक्वेंस आपके लिए लिख रहा हूँ यहाँ पे कि वन अपॉन वन अपॉन जो है आ, मैंने लिखा कुछ सीक्वेंस वन माइनस वन, फिर वन, फिर minus one, one minus one, one और माइनस वन। अब आप इस सीक्वेंस को चाहे कितने भी टर्म में लिख लो, ओके, इस सीक्वेंस को चाहे आप कितने भी टर्म में लिख लो, मतलब जैसे सीक्वेंस है A N equal to minus one की पावर एन, ये इसका किसी सीक्वेंस का एंथ टर्म है। अब आप इसको कितना भी लिखते जाओ तो ये one minus one, Minus one one, minus one one. तो इस तरीके से एन की वैल्यू के लिए नेचुरल नंबर्स के लिए इनफाइनाइट तक ये केवल दो वैल्यू के बीच में वाइब्रेट हो रहा है, एक माइनस वन और एक प्लस वन। तो ये जो सीरीज़ है, ये जो सीक्वेंस है, इसको हम बोलते हैं ऑसिलेटरी सीक्वेंस। तो ये जो सीक्वेंस आपके पास है, ये कैसा सीक्वेंस है? ऑसिलेटरी सीक्वेंस है, ठीक है। तो इस तरीके के सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं? ऑसिलेटरी सीक्वेंस। अब एक और होता है सीक्वेंस जो ऑसिलेटरी ना हो, मतलब ऑसिलेटरी हो बट वो किसी दो बाउंड्री के बीच में ना हो, वो किसी दो बाउंड्री के बीच में ना हो। चलो एग्जांपल मैं लेता हूँ, जैसे दो ले लो और फिर टू का मल्टीप्लाई माइनस टू के साथ कर दो। तो यहाँ पे आपने टू का मल्टीप्लाई किससे किया? माइनस टू से किया, r equals to minus two है, ओके। और फिर, फिर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये कितना हो गया? प्लस एट हो गया। फिर मल्टीप्लाई कर दिया तो ये कितना हो गया? माइनस सिक्सटीन हो गया। फिर मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना हो गया? प्लस थर्टी टू हो गया। तो देखिए ये जो सीक्वेंस है ये ऑसिलेट तो कर रहा है बट इसकी कोई फाइनाइट बाउंड्री नहीं है। एक बार प्लस है, एक बार माइनस है, एक बार प्लस है, एक बार माइनस है, बट ये फाइनाइट बाउंड्री नहीं है। तो इसको हम बोलते हैं ऑसिलेटरी इनफाइनाइटली। मतलब ये जो मैं बता रहा था आपको, इसकी ऑसिलेट इनफाइनाइटली मतलब इसकी फाइनाइट बाउंड्री नहीं है। So this is called oscillate infinitely. ये एक प्रकार का सीक्वेंस हो गया फ्रेंड्स। आइए देखते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। टाइप ऑफ सीक्वेंस देख लिए हैं, अब देखते हैं कि कुछ सीक्वेंस हमारे कैसे हैं, फाइनाइट हैं कि आ, मतलब हमारे पास वो कन्वर्जेंट हैं या DIVERGENT हैं। जैसे अभी हमारे पास ये क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है कि the sequence log log e one by n, तो ये आपके पास मान लीजिए ये सीक्वेंस है, तो मतलब ये हुआ ए एन, इसका एन टर्म हो गया ए एन। तो चलिए इसका सम निकालते हैं। तो S n equal to limit n tends to infinity, okay. तो limit n tends to infinity, इसका हम जो है <clears throat> इनफाइनाइट टर्म्स के लिए देखते हैं कि ये कहाँ जा रहा है इसका इनफाइनाइट टर्म। तो limit n tends to infinity और ए जो लगाएँगे हम ए एन इक्वल्स टू, देखिए इसका एंथ टर्म इनफाइनाइट वाला टर्म हम निकाल रहे हैं कि इसका इनफाइनाइट टर्म फाइनली कहाँ वेरी कर रहा है। तो limit n tends to infinity log e one by n, तो ये डायरेक्टली फार्मूला देखिए यहाँ पे एन की जगह इन्फिनिटी पुट कर दीजिए तो कितना हो जाएगा लॉग ई जीरो, और लॉग जीरो आप ग्राफ से देखते हैं, लॉग जीरो जो क्या होता है माइनस इन्फिनिटी होता है। तो ये एक निश्चित वैल्यू की तरफ नहीं जा रहा है, तो ये जो सीक्वेंस होगा ये कैसा होगा, ये होगा डाइवर्जेंट, ओके। ये जो सीक्वेंस होगा ये कैसा होगा, ये डाइवर्जेंट, क्योंकि इसकी वैल्यू जो है ये माइनस इन्फिनिटी की तरफ जा रही है, इसलिए इसे हम कन्वर्जेंट नहीं कह सकते हैं, इसे हम डाइवर्जेंट कहेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारे पास अगला क्वेश्चन है द सीक्वेंस एस एन। अब यहाँ पे एक सीक्वेंस एस एन दिया गया है जिसमें जो टर्म है एस एन अब उसे आप कभी ए एन कह देते हैं, कभी एस एन कह देते हैं, वो तो क्वेश्चन की मर्जी के ऊपर है। जो टर्म एस एन दिया गया है that is equal to one plus one upon n whole to the power n. आइए इसका हम लास्ट का टर्म देखते हैं, या इसका इन्फानाइट टर्म देखते हैं कि इन्फानाइट टर्म क्या होगा। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, limit n tends to infinity S n that is equal to limit n tends to infinity one plus one upon n whole to the power n. तो वैसे तो इसकी वैल्यू डायरेक्टली कुछ बंदों को याद होगी कि इसकी वैल्यू ई हुआ करती है, क्योंकि ये one to the power infinity का फॉर्म बन रहा है और ये डायरेक्टली क्या होता है ई। और यदि नहीं याद है तो आप मंकी ट्रिक लगा लीजिए जो मैंने आपको कैलकुलस में सिखाई है। क्या होता है, one plus one by n minus one करते हैं, एन आगे उतर जाता है, वन से वन कैंसिल हो गया, और एन से एन कैंसिल हो जाएगा और ई की पावर में सारा मामला होता है, तो ई की power one equal to E equals to finite. तो ये क्या हो गया, कन्वर्जेंट होगी, क्योंकि ये सारा का सारा जो वैल्यू है ये एक फाइनाइट वैल्यू ई, ई जो कि एक फाइनाइट वैल्यू है उसकी तरफ जाके इसका एन टर्म, इसका इन्फानाइट टर्म जो है इसके ई की तरफ जा रहा है, इसलिए ये जो सीक्वेंस है ये क्या कहलाएगा, कन्वर्जेंट कहलाएगा। ठीक है, यहाँ पर जो मैंने प्रोसेस करी है वो उसके लिए आपको अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो उसके लिए आप अपना जो लेक्चर है पुराने उसमें चले जाइए। यहाँ पे एक मंकी ट्रिक होती है, वो कहती है कि ये वाली चीज़ नीचे आ जाती है और सारा का सारा मामला ई में हो जाता है, ओके, और इसमें से आप वन माइनस कर देते हैं। नहीं तो मोस्ट बेटर आप सीधे सीधे याद कर लो कि limit n tends to infinity one plus one upon n whole to the power n जो होता है वो सीधे कितना होता है, ई होता है। तो ये फार्मूला एक स्टैंडर्ड फार्मूला है, ये भी आप याद कर सकते हो। चलिए अब बात करते हैं ऑसिलेटरी सीक्वेंस। तो मैंने ऑसिलेटरी सीक्वेंस आपको दो टाइप के बता दी कि ऑसिलेटरी सीक्वेंस दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं फाइनाइट होते हैं, मतलब जैसे आपने देखा इसकी बाउंड्री फाइनाइट थी, माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में होते हैं, और दूसरे ऑसिलेटरी सीक्वेंस जो होते हैं वो इन्फानाइट होते हैं। तो वो भी एग्जाम्पल में मैंने आपको दिखा दिया कि दो था, फिर माइनस चार हो गया, फिर एट हो गया। तो इस तरीके से ये ऑसिलेटरी तो है, हम इसका एंड वाला टर्म पता नहीं लगा सकते हैं, और ये दो फाइनाइट बाउंड्री के बीच में वाइब्रेट नहीं हो रहा है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, ऑसिलेटरी सीक्वेंस हो जाएगा। अब आइए देखते हैं, हम बात करते हैं कि सीरीज़ क्या होती है। देखिए सीरीज़ सीक्वेंस के टर्म्स को अगर आप जोड़ देते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग टर्म्स जो है सीक्वेंस के अगर आप जोड़ देते हैं तो उसको सीरीज़ बन जाती है। जैसे आपके पास टर्म जो है, किसी कोई आपके पास सीक्वेंस था यू एन, ओके, ये आपके पास सीक्वेंस था यू एन, और इसके जो टर्म्स थे वो क्या थे, यू वन था, यू टू था, यू थ्री था। इस तरीके से आपके पास ये टर्म्स थे इसके, और आप इनको जोड़ दीजिए तो U one plus U two plus U three plus U four plus dot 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 dot, ये जो स्ट्रक्चर आपके पास बना है इसको हम बोलते हैं सीरीज़, इसको हम बोलते हैं सीरीज़। ओके, देखिए अब बात करते हैं नेचर ऑफ द सीरीज़ के बारे में। तो पहले देखिए हमने सीरीज़ क्या होती है, अब देखते हैं नेचर ऑफ द सीरीज़। तो जैसे आपने सीक्वेंस को देखा कन्वर्जेंट एंड डाइवर्जेंट, तो नेचर ऑफ सीरीज़ भी कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट होती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कन्वर्जेंट सीरीज़ के बारे में। तो कन्वर्जेंट सीरीज़ क्या होती है, अभी हमने जो जिन सीरीज़ के बारे में डिस्कस कर रहे हैं इस सिलेबस में, इस चैप्टर में, वो कौन सी सीरीज इनफाइनाइट सीरीज़ है। तो इसको लिखूंगा मैं infinite series, okay, an infinite series आएगा, एन आएगा, an infinite series U one plus U two plus U three plus up to up to up to dot dot, ये इनफाइनाइट तक जा रही है, is said to be is said to be convergent. ये कन्वर्जेंट कहलाएगी अगर कब कब कहलाएगी, जब इसका सम कहाँ तक का सम, इन्फिनाइट टर्म्स तक का सम, तो जिसको आप लिखते हो limit n tends to infinity S n, जिसको आप लिखते हो limit n tends to infinity S n, या आप इसे जो है, इसे जो है limit n tends to infinity S n, <clears throat> तो एस एन निकालना है तो कैसे निकलेगा, limit n tends to infinity इन सभी टर्म्स का सम, कौन कौन जो टर्म्स हैं, U one plus U two plus U three plus U four up to U N. इसको मैं एक चीज़ और लिखता हूँ कभी कई बार इसको मैं लिखता हूँ ये समेशन, समेशन मतलब जोड़ो, समेशन मतलब जोड़ो ए एन, ए एन ये कह लो या यहाँ पे यू एन आएगा क्योंकि हम टर्म को यू एन मान रहे हैं। तो summation U N, okay, N की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट, वन से लेके इन्फिनिटी तक। अगर ये आपको एक फाइनाइट वैल्यू दे रहा है, ऊपर की बात करो या नीचे की बात करो, अगर ये आपको फाइनाइट वैल्यू दे रहा है तो ये जो आपकी सीरीज़ बनेगी आपके पास, ये कैसी सीरीज़ बनेगी, ये कन्वर्जेंट सीरीज़ बनेगी। अगर आपके पास इसका जो सम मिल रहा है वो फाइनाइट मिल रहा है। चलिए अब देखते हैं डाइवर्जेंट सीरीज़ के बारे में। डाइवर्जेंट सीक्वेंस के बाद हम बात करते हैं डाइवर्जेंट सीरीज़। डाइवर्जेंट सीरीज़ तो जैसा डाइवर्जेंट की सीक्वेशन सीक्वेंस की डेफिनेशन थी वैसे ही डाइवर्जेंट सीरीज़ की डेफिनेशन है। The indefinite series, the infinite series, not indefinite, the infinite series, the infinite series u1 plus u2 plus u3 dot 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 up to infinite terms is said to be, is said to be divergent. ये सीरीज को हम डाइवर्जेंट कब कहेंगे? Is said to be divergent if, कब? जब limit n tends to infinity, okay, limit n tends to infinity, कहाँ इसका सम करना है S n, limit n tends to infinity S n, that can be written as, जिसको हम लिख सकते हैं limit n tends to infinity, सारे सम कर दो, मतलब u one plus u two plus u three plus up to up to up to u n, या इसी को हम लिख सकते हैं summation, okay, n equals to one to infinity, और यहाँ पे यू एन का सम करेंगे और ये आपको क्या मिलेगा, या तो ये प्लस इन्फिनिटी मिलेगा या आप आपको माइनस इन्फिनिटी। इन दोनों केसेस में जो आपकी सीरीज़ होगी वो क्या होगी, डाइवर्जेंट होगी। तो बड़ा इजी है समझना, कन, मतलब डाइवर्जेंट सीरीज़ को, जो आपके पास सीरीज़ का सम मिलेगा इन्फाइनाइट टर्म्स का, वो आपको कैसा मिलेगा, प्लस इन्फाइनाइट मिलेगा या माइनस इन्फाइनाइट मिलेगा। अब इन दोनों सीक्वेंस के अलावा, इन दोनों सीरीज़ के अलावा एक सीरीज़ होती है oscillatory series, okay, O S C I double L A T O R Y, oscillatory. तो ऑसिलेटरी जो सीरीज़ हुआ करती है इसमें क्या होता है, जैसे इसमें कोई इन्फाइनाइट सीरीज़ आपको दी गई है, okay, the infinite series, the infinite series, कौन सी इन्फाइनाइट सीरीज़ है अपने पास में, U one plus U two plus dot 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 U infinite है, तो इसमें एन टर्म मत लीजिए आप, इन्फाइनाइट टर्म्स तक जाएगी। इसको इस set to be, is said to be oscillatory, तो भाई ये सीरीज ऑसिलेटरी तब बनेगी जब इनफाइनाइट टर्म्स का sum limit n tends to infinity आप लिख देते हैं एस एन और you can say limit n tends to infinity u one plus u two plus u three up to up to up to जितने भी टर्म्स हैं उनका सम जो होता है इज नॉट डिफाइंड ऑसिलेट्स, है ना, is not defined, is not defined. देखिए यहाँ पर ये नहीं है कि इसका सम जो है नॉट डिफाइंड का मतलब इन्फिनिटी आ जाए और माइनस इन्फिनिटी आ जाए, ये नहीं कह रहा हूँ मैं। इसका सम जो होगा इन, मतलब डिफाइंड नहीं होगा कि क्या आ रहा है, ना तो इन्फिनिटी ही आएगा और ना तो माइनस इन्फिनिटी ही आएगा। और इसमें दो तरीके की सीरीज़ होती हैं ऑसिलेटरी में, एक ऑसिलेटिंग फाइनाइटली। तो ऑसिलेटिंग फाइनाइटली मतलब मान लीजिए एक सीरीज़ आपकी ऑसिलेट होगी, एक सीरीज़ का जो सम है वो ऑसिलेट होगा मान लो माइनस टू से लेके प्लस टू के बीच में, तो ये जो सीरीज़ कहलाएगी ये कहलाएगी ऑसिलेट फाइनाइटली। और एक जो सीरीज़ का जो सम है वो इनफाइनाइटली वेरिएट वेरी करेगा, मतलब कि मान लो कि आपने कोई नंबर ऑफ टर्म लिया तो उसमें आ गया प्लस इन्फिनिटी, और फिर अगला टर्म लिया तो उसमें आ गया सम आपका कितना माइनस इन्फिनिटी, ठीक है ना। मतलब इसमें दो फाइनाइट बाउंड्री के बीच में ऑसिलेट करेगा तो ऑसिलेटरी है, बट कैसा ऑसिलेटरी है, फाइनाइट ऑसिलेटरी है। और अगर यहाँ पे इसकी बाउंड्री फिक्स नहीं है तो कैसा ऑसिलेटरी है, इनफाइनाइट ऑसिलेटरी है। और इसके बारे में मैंने आपको मेन तो उसमें बता ही दिया, इसके पहले जब मैं सीक्वेंस बता रहा था oscillatory and non oscillatory sequence, तो उसमें आपने देख लिया। वही एग्जाम्पल यहाँ पे भी लगेगा, बस यहाँ पे सीक्वेंस की जगह यहाँ पे सीरीज आ जाएगा। चलिए अब देखते हैं कि हमने अपनी अंडरस्टैंडिंग कितनी बढ़िया डेवलप करी है। तो स्टैंडिंग अंडरस्टैंडिंग देखने के लिए हम यहाँ पर कुछ एक एग्जाम्पल ले रहे हैं और देखते हैं कि वे हमारे एग्जाम्पल, ये जो सीरीज़ है आपके सामने, ये कन्वर्जेंट हैं, डाइवर्जेंट हैं, ओके, ऑक्सिलेटरी है, फाइनाइट ऑसिलेटरी की इनफाइनाइट ऑसिलेटरी। ये देखिए यहाँ पे जैसे हमारे पास पहला सवाल है, तो ये जो सवाल है one minus one by two plus one by two square one minus two की पावर थ्री, इसमें हमको बताना है कि ये सीक्वेंस किस तरीके है, सीरीज है, सीक्वेंस नहीं है क्योंकि टर्म्स के बीच में जो है प्लस और माइनस के साइन एडजस्टेड है यहाँ पे। तो क्या दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है, ये जीपी है और जीपी में यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट टर्म है ए और आर की वैल्यू कितनी है माइनस वन बाई टू। तो जीपी के इनफाइनाइट टर्म्स का सम होता है a upon one minus r, तो वन माइनस माइनस हो जाएगा plus one by two, okay. तो ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बाई टू, पलटी मार करके हो जाएगा टू बाई थ्री। तो ये एक फाइनाइट वैल्यू मिल रही है, इसका मतलब ये कैसी है, ये आपके पास में कन्वर्जेंट है। तो पहला आंसर क्या आ गया भाई साहब, ये है कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट सीक्वेंस आपके पास मिल रही है। आइए देखते हैं दूसरा, ये one plus two plus three plus four. अब देखिए यदि यहाँ पे हमको क्या निकालना है, हमको इसका इन्फिनिट सम निकालना है, तो एस इन्फिनिटी इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखिए S infinity equal to limit n tends to infinity. अब जो <clears throat> limit n tends to infinity, इसका सीक्वेंस का जो सम आएगा उस पर हमको लिमिट लगानी है, ठीक है ना। इसके सीक्वेंस का जो सम आता है उस पर हमें इन्फिनिटी, क्योंकि यहाँ पर तो चलिए डायरेक्टली फार्मूला ही आ गया था। अब एस इन्फिनिटी के लिए यहाँ पर जो इन, इसका सम आएगा हमें उस पर लिमिट लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पर जो हम सम करेंगे इनफाइनाइट टर्म्स के लिए वो क्या हो जाएगा, सारे का सारा सम हो जाएगा इसका n into n plus one by two, ये हो गया है n into n plus one by two. और अब यदि आप यहाँ पे एन की जगह इन्फिनिटी पुट करते हैं तो आपके पास आंसर कितना आएगा, इन्फिनाइट आएगा। इसका मतलब यहाँ पर ये जो सीक्वेंस है वो क्या बन रहा है, ये सीक्वेंस आपके पास में डाइवर्जेंट है। कैसा सीक्वेंस है आपके पास में, ये डाइवर्जेंट है। ओके, अब देखते हैं तीसरा वाला कन्वर्जेंट है कि डाइवर्जेंट है। तो तीसरे वाले को करने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। एक तरीके से देखिए, मैं इसको दो तरीके से करता हूँ। अगर आप वन के साथ जो है माइनस टू प्लस थ्री को ले लें और फिर three, sorry minus four plus five को ले लें, तो देखिए क्या हो रहा है आपके पास में। आपके पास में ये आ रहा है one plus one plus one plus one up to up to up to unlimited times आपके पास कितना आ जाएगा, इन्फानाइट आ जाएगा, minus two plus three. Okay, ये आपके पास अनलिमिटेड टाइम्स ऑफ इन्फानाइट आएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा इसका, इन्फानाइट आ जाएगा। दूसरा नजरिया ये है कि आप शुरू के दो टर्म्स को सामने ले लें, तो ये देखिए one minus two, okay, plus three minus four plus three minus four हो गया, प्लस फाइव माइनस सिक्स, तो ये कितना आया माइनस वन, ये भी कितना आया माइनस वन, ये भी कितना आया माइनस वन। इस तरीके से आप इनको ऐड करेंगे तो ये माइनस इन्फिनिटी आ जाएगा। तो एक है प्लस इन्फिनिटी और एक है माइनस इन्फिनिटी, ठीक है ना। मतलब इसका जो सम है वो प्लस इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी के बीच में ऑसिलेट कर रहा है। इसका जो सम है आपके पास में प्लस इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी के बीच में ऑसिलेट कर रहा है। तो ये जो सीक्वेंस आपके पास बनेगा, ये सीक्वेंस कैसा बनेगा, ये बनेगा ऑसिलेटिंग सीक्वेंस बनेगा और इन्फाइनाइटली ऑसिलेटिंग सीक्वेंस है, क्योंकि दो फाइनाइट बाउंड्री नहीं है, इसलिए ये जो सीक्वेंस है आपके पास में ये ऑसिलेटरी सीक्वेंस है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो लास्ट वाली सीरीज़ है, जो ऑसिलेटिंग सीरीज़ है, वहाँ पर थोड़ी सी मैं बात करता हूँ आपके साथ में कि ये इन्फाइनाइटली या फाइनाइटली ऑसिलेटिंग थोड़ा सा जज हम कैसे कर लेते हैं देखना। तो यहाँ पे आपके पास जो सीक्वेंस बन रहा है एस इन्फिनिटी, वो कैसा बन रहा है देखो, one minus two plus three minus four plus five है ना, और प्लस फाइव के बाद माइनस सिक्स प्लस सेवन, इस तरीके से बन रहा है। अब आप एक काम करिए, देखिए इसके सीक्वेंस को अगर आप लेते हैं, कुछ टर्म्स के सीक्वेंस को लीजिए आप, तो वन माइनस टू कितना आ रहा है, माइनस वन। ओके, तो आपने दो टर्म्स का सम ले लिया है माइनस वन। एक तरीके से एस टू जो है आपके पास में माइनस वन है, और एस थ्री आपके पास में देखिए one minus two plus three, तो तीन में एक, तीन प्लस एक चार हो गया, चार में से दो गया, कितना हुआ दो आया, तो एक निगेटिव है एक पॉजिटिव है। अब एस फोर अगर आप निकालोगे चार टर्म्स का सम, तो one minus two plus three minus four, तो चार और दो छः हो गए निगेटिव माइनस छः, और यहाँ पर कितना आ जाएगा अपने पास में माइनस का टू, ठीक है। फिर पाँच टर्म का सम निकालिए तो पाँच तीन आठ और एक नौ, और नौ में छः गए तो कितना हो गया प्लस का थ्री।
तो S five equal to plus का थ्री। देखिए तो कोई फाइनाइट वैल्यू आपको नहीं मिल रही है इसमें सम में, मतलब एक बार कुछ ले लो तो कहीं नेगेटिव की तरफ चला जाए और कुछ ले लो तो पॉजिटिव की चला जाए। तो जब आप इसके इनफाइनाइट टर्म्स में पहुंचोगे तो हो सकता है कि आप थोड़ा पहले वाला नंबर ले लो तो आंसर माइनस इन्फिनिटी की तरफ चला जाए, उसके आगे वाला नंबर ले लो तो आंसर किसकी तरफ चला जाए, प्लस इन्फिनिटी की तरफ चला जाए। मतलब ये दो फिक्स बाउंड्री में वाइब्रेट नहीं करता है, इसलिए इसको इन्फाइनाइटली सीक्वेंस बोलते हैं, इन्फाइनाइटली वाइब्रेट ऑसिलेटरी सीक्वेंस होता है। बट यदि आप क्वेश्चन ले लो one plus minus one plus one plus minus one, तो ये जो सीक्वेंस है देखो अगर आप इसके दो टर्म लोगे तो ज़ीरो, तीन टर्म लोगे तो फिर से कितना वन, वन पे वेरी करेगा, फिर कितना ज़ीरो, फिर कितना वन, ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर वन, मतलब इसका जो सम है वो ज़ीरो से लेके वन के बीच में वेरी कर रहा है। तो ये क्या क्या है, फाइनाइटली ऑसिलेटिंग है, और जो ऊपर आपने देखा वो इनफाइनाइटली ऑसिलेटिंग है। तो इस तरीके से भी हम पहचान लगा सकते हैं कि फाइनाइटली ऑसिलेटिंग सीक्वेंस है या इनफाइनाइटली ऑसिलेटिंग सीक्वेंस है। चलिए तो देखिए नेक्स्ट टेस्ट स्टार्ट करते हैं। अब हम पहचानेंगे कि हमारे पास दिया गया कोई सीरीज़ है वो कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। तो इस श्रेणी में सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ लेबनीज टेस्ट। लेबनीज टेस्ट जो होता है जिसे हम ऑल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट बोलते हैं, ये बहुत सरल होता है क्योंकि इसमें सीरीज़ बड़े आराम से पहचान में आ जाती है। ऑल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट, ओके, मतलब इसमें जो आपके पास सीरीज़ होगी इनफाइनाइटली ऑल्टरनेटिंग सीरीज़ दी होगी, मतलब पहली सीरीज में पहला टर्म प्लस होगा, फिर माइनस, फिर प्लस होगा, फिर माइनस होगा, या माइनस प्लस माइनस प्लस, इस तरीके का एक ऑल्टरनेशन आपको मिलेगा, ओके। और दूसरी चीज़, अगर ये सीरीज़ डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, अगर ये सीरीज़ डिक्रीजिंग ऑर्डर में है तो उस केस में अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं और साथ ही साथ एक कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि अगर <clears throat> limit n tends to infinity करने पर, अगर n tends to infinity करने पर लिमिट अगर n की वैल्यू इन्फिनाइट जाने पर आपका जो un है वो टेंड्स टू जीरो हो रहा है, un क्या हो रहा है, टेंड्स टू जीरो, तो जो आपके पास सीरीज होगी वो क्या होगी, तो आपके पास सीरीज जो होगी कन्वर्जेंट होगी, तो आपके पास जो सीरीज होगी कन्वर्जेंट होगी। तो चलिए इसको सिस्टमेटिक फॉर्म में लिख लेते हैं। क्या लिखूंगा मैं, the infinite series, the infinite series, the infinite series u one minus u two plus u three minus u four और minus u five plus u six, इस तरीके से आपके पास ये जो सीरीज़ है, okay, is convergent, is convergent, ये जो सीरीज़ है ये कन्वर्जेंट होगी कब, ये सीरीज़ कन्वर्जेंट होगी यदि, पहली चीज़ मैंने आपको क्या बताई, इस तरीके की सीरीज अल्टरनेटिंग तो थी, तो इसके कन्वर्जेंट होने के लिए पहला शर्त है कि जो टर्म्स होंगे वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होंगे, मतलब you one बड़ा, फिर you to, फिर you three, फिर you four, जो इसके टर्म होंगे हमेशा छोटे होते जाएंगे। और दूसरी कंडीशन है कि if n tends to infinity, मतलब आप n tends to infinity करते हो तो जो आपका यू एन होगा, nth term जो होगा सीक्वेंस का, डेट टेंड्स टू ज़ीरो, तो इस समय में आपकी सीरीज जो हो जाएगी कन्वर्जेंट हो जाएगी, अगर ये टेस्ट सीरीज आपकी पास कर रही है तो कन्वर्जेंट होगी, अदरवाइज <clears throat> DIVERGENT होगी। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, आपको बार बार मैं समझा रहा हूँ कि आपको जो लिमिट लगानी है यहाँ पे, limit n tends to infinity लगानी है, आपको एनवे पद पे लगानी है, यू एन पे लगानी है, एस एन पे मत लगा देना। ओके, एस एन पे आपको एन टर्म के सम पे लिमिट नहीं लगानी है। अभी तक आप जो है वो एन टर्म के सम पे लगा रहे थे, बट अभी आपको किस पे लगानी है, यू एन पे लगानी है चेक करने के लिए। ठीक है, तो आपको पहले यू एन बनाना पड़ेगा, अगर नहीं है तो यू एन बनाइए, उसके बाद आपको लिमिट लगानी पड़ेगी। तो इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। चलिए हमारे पास एक एग्जाम्पल है, उस एग्जाम्पल को लेकर के देखते हैं। अ, हमारे पास एक सीरीज़ मैं आपको दे रहा हूँ, ये मान लीजिए कोई सीरीज़ आपके पास दी गई है, S N is the sum of the series one minus one by two, एक अल्ट्रेशन मिल गया, प्लस माइनस, फिर one upon three minus one upon four. Okay, ये आपके पास सीरीज़ है और आपसे पूछ रहा हूँ मैं कि बताइए ये जो सीरीज होगी कैसी होगी, कन्वर्जेंट होगी, DIVERGENT होगी, ऑसिलेटरी होगी या ये नन ऑफ दीज होगी। चलिए बताइए इसको। तो चलिए आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए आपके पास में सम दिया गया, पहले सीक्वेंस को देखिए क्या ऑल्टरनेटिंग सीक्वेंस बन रहा है। हाँ देखिए प्लस माइनस प्लस माइनस तो है, बट उसके बाद देखिए कि क्या ये जो टर्म है छोटे बन रहे हैं। देखिए इसका पहला टर्म है वन है, फिर दूसरा टर्म इसका कितना है वन अपॉन टू है, तीसरा टर्म कितना है वन अपॉन थ्री है। याद रखिएगा यहाँ मैं प्लस माइनस प्लस माइनस को छोड़ के बात कर रहा हूँ, मतलब मैं टर्म्स के मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ, आपको चाहे तो मैग्नीट्यूड लगा लो। तो यहाँ पे टर्म्स लगातार क्या हो रहे हैं, छोटे हो रहे हैं, मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। तो हमको क्या बनाना है, हमको ए एन बनाना है। तो मैं ए एन बनाऊंगा, A N equal to one upon N. यहाँ पे आपको साइन को नहीं लेना है, साइन को इग्नोर कर देना है, साइन से हमको मतलब नहीं है। तो A N equal to one upon N. अब हमसे क्या बोला गया, limit n tends to infinity और ए एन, तो that is equal to limit n tends to infinity और वन अपॉन एन, जिसकी वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो होती है। और अभी मैंने क्या बताया आपको कि अगर आपके पास जो है limit n tends to one upon infinity U N exist कर रहा है और ये फाइनाइट वैल्यू वहाँ पर आपको ज़ीरो मिल रही है, इसका मतलब ये सीरीज़ कैसी होगी, ये सीरीज़ आपकी होगी फाइनाइट। ठीक है, तो ये आपकी सीरीज़ कैसी होगी, ये फाइनाइट होगी। ओके सॉरी, थोड़ा सा टर्म में मैंने गलती कर दी, यहाँ पे यहाँ पे मैंने फाइनाइट लिख दिया, बोल भी दिया होगा शायद। तो फाइनाइट नहीं बोलेंगे, फाइनाइट तो वैल्यू आ रही है ना, फाइनाइट वैल्यू आ रही है, तो सीरीज़ कैसी होगी यहाँ पे, सीरीज़ जो होगी आपकी कन्वर्जेंट यहाँ पे सीरीज़ होगी। ठीक है, नोट कर लीजिए प्लीज़। चलिए तो देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे हमारे पास में ये एक सीरीज़ है, ओके, और देखिए इनफाइनाइट टर्म्स तक ही दी गई सीरीज़ है। क्वेश्चन क्या है, one upon one plus two की power minus one plus two upon one plus two की power minus two plus three upon one plus two की पावर माइनस थ्री।
और ये हमारे पास दी गई है सीरीज़ और आपसे पूछा गया है कि कन्वर्जेंट है, DIVERGENT है, नॉट कन्वर्जेंट है, नॉट नन ऑफ दीज है। तो देखिए इसका इन्फानाइट टर्म हम पता लगाते हैं। एक चीज़ तो देखो अल्टरनेटिंग सीक्वेंस है ही नहीं यहाँ पे, क्योंकि प्लस माइनस प्लस माइनस की सीक्वेंस नहीं बन रही है। तो हम अल्टरनेटिंग सीक्वेंस वाला जो मेथड आपको मैंने बताया था, Bernoulli check, Leibniz test, sorry Leibniz test तो हम यहाँ पे लगाएंगे नहीं, कोई मतलब नहीं लेबनीज का। तो इसको डायरेक्टली हम सिंपल मेथड से सॉल्व करते हैं। तो यू एन बनाते हैं सबसे पहले, तो यू एन जो निकलेगा इसका वो कितना निकलेगा, n upon one plus two to the power minus n, okay. और इसका हम यदि इन्फानाइट टर्म्स देखें तो limit n tends to infinity और यू एन हमें पुट करना पड़ेगा, जिससे हमको इसका इन्फानाइट टर्म पता चल जाएगा। तो ये हमारे पास कितना बन जाएगा, infinite plus one upon two to the power minus infinite, that is equal to infinite upon one plus two की पावर माइनस इन्फानाइट मतलब जीरो। तो ये कितना आ रहा है, इन्फानाइट आ रहा है। तो इसका मतलब ये सीरीज जो है इन्फानाइट की तरफ ग्रो कर रही है। अब यहाँ पे अगर ये होता कि अगर यहाँ पे ये चेक होता कि ये सीरीज़ में ऑप्शंस क्या है, कन्वर्जेंट है, DIVERGENT है, नॉट कन्वर्जेंट है, तो इन ऑप्शंस को देख करके ऑप्शन हमारा क्या होगा, DIVERGENT होगा। बट यदि यहाँ पर ऑसिलेटिंग सीरीज़ होता तो फिर वहाँ पर एक चेक करने वाली बात होती कि ये किस तरीके से फाइनाइटली ऑसिलेटिंग है या इन्फानाइटली ऑसिलेटिंग है। बट राइट now हमारे पास ऐसा ऑप्शन कोई नहीं है, तो आंसर इसका क्या होगा, DIVERGENT सीरीज़ होगी ये। डन। चलिए अब अगला इसमें है ज्योमेट्रिक सीक्वेंस सीरीज टेस्ट। तो इसमें ज्योमेट्रिक सीरीज़ के बारे में हम टेस्ट करेंगे। तो ये एलेवेंथ का कंसेप्ट है और आपने इसको पढ़ा भी होगा अपनी एलेवेंथ और ट्वेल्थ की क्लासेस में कि अगर आपके पास कोई ज्योमेट्रिक सीरीज होती है तो आप जानते हैं ज्योमेट्रिक सीरीज़ कैसे दिखती है, A plus A R square plus A R cube. और अगर ये सीरीज़ जो है हमारी इन्फिनिटी तक जाती है तो आपको पता होगा कि इसका जो इन्फानाइट तक का सम होता है वो होता है, क्या होता है वो सम हमारे पास होता है, वो सम हमारे पास हुआ करता है S infinity is equal to A upon one minus R. और यहाँ पे मेंशन हम कर देते हैं कि जो आर की वैल्यू है, R should be, mod of R should be less than और इक्वल टू वन, ठीक है ना, mod of R should be less than और इक्वल टू वन। तो मतलब आर की जो वैल्यू है वो माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में वेरी हुआ करती। तो आर की जो वैल्यू है वो माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में वेरी किया करती है। तो आइए देखिए इसमें डिफरेंट डिफरेंट केसेस बना करते हैं, वो क्या केसेस बना करते हैं देखिए यहाँ पे। देखिए यहाँ पे जो अगर आपके पास माइनस वन से लेकर के प्लस वन तक का रीज़न है, ओके, आर की वैल्यू माइनस वन से लेकर के प्लस वन तक का रीज़न है, में <clears throat> आर की वैल्यू माइनस वन से लेकर के प्लस वन तक का रीज़न है, mod of R is less than one, एक मिनट, ठीक है, इनफाइनाइट टर्म्स तक के लिए यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर लीजिए, mod of R less than और इक्वल टू वन की जगह केवल आप लेस देन वन यूज़ करिए, okay, yes yes yes, now it is fine. तो देखिए अगर आपके पास में ये है, ये वाला जोन दिया गया है आपके पास में माइनस वन से लेके प्लस वन, इनको मैं मिटा देता हूँ थोड़ा सा क्योंकि यस, ये देखिए माइनस वन से लेकर प्लस वन। अब अगर इनके बीच में यदि आप बात करते हैं कि आर की वैल्यू जो है माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में है, तो आपके पास में जो ज्योमेट्रिक सीरीज आएगी यहाँ पर होगी कन्वर्जेंट होगी। कैसी होगी? कन्वर्जेंट होगी। और <clears throat> यदि आर की वैल्यू वन से बड़ी है, आर की वैल्यू यदि वन से क्या है, बड़ी है, तो वन से बड़ी होने पर आपकी जो सीरीज़ होगी वो क्या होगी, डाइवर्जेंट होगी। और आर की वैल्यू अगर वन से छोटी है तो आपकी वैल्यू यहाँ जो सीरीज़ होगी वो क्या होगी, ऑसिलेटरी होगी, ऑसिलेटरी होगी। वन या वन से छोटी, मतलब आर इज लेस देन और माइनस वन या वन से छोटी, and if r is greater than और इक्वल टू वन तो आपकी जो सीरीज़ होगी वो डाइवर्जेंट होगी। आइए देख लेते हैं, इसको लिख लेता हूँ मैं। तो अगर आपके पास कोई ज्योमेट्रिक सीरीज़ है like a plus a r square plus a r cube up to infinite तक की ये सीरीज़ है, तो फिर क्या रूल होगा? देखिए पहला रूल है कन्वर्जेंट के लिए। तो कन्वर्जेंट के लिए mod of r should be less than one, या इसको कह लीजिए कि r is between minus one to plus one. यदि आपके पास कॉमन रेशियो माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में है तो जो आपकी सीरीज़ होगी ये क्या होगी, कन्वर्जेंट हुआ करेगी। दूसरा है अगर आपके पास में इफ़, दूसरा मैं जो किस डिस्कस कर रहा हूँ वो डाइवर्जेंट के लिए है, ओके। तो अगर आपके पास में आर की जो वैल्यू है, सॉरी स्मॉल आर जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू वन आ गया है, तो आपकी जो सीरीज़ होगी वो डाइवर्जेंट होगी। तीसरी ऑसिलेटरी होगी, ओके, ऑसिलेटरी होगी। वो कब होगी आपके पास सीरीज, जब आर की वैल्यू आपकी माइनस वन हो या माइनस वन से छोटी हो, तो आपकी जो सीरीज़ होगी यहाँ पे ऑसिलेटरी होगी। चलिए, तो एक क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, आइए इसको सॉल्व करते हैं और पता लगाना है कि ये सीरीज़ कन्वर्जेंट है, डाइवर्जेंट है, ऑसिलेटरी है। तो साफ साफ दिख रहा है ये क्या सीरीज बन रही है हमारे पास, ये बन रही है वन, ओके, और <clears throat> plus one upon minus three की power one, okay, plus one upon minus three की पावर टू और plus one upon minus three की पावर थ्री। इस तरीके से ये सीरीज मेरे पास बन रही है। यदि मैं कॉमन रेशियो की बात करूँ तो r is equal to minus one by three upon one, that is equal to minus one by three आ जाएगा। तो यहाँ पर जो आर का मान आ रहा है माइनस वन बाई थ्री आ रहा है, ठीक है। तो अभी आपने देखा था कि जो आर का मान है वो आर के मान के लिए आपने देखा था कि अगर आर का मान माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में होगा, आर का मान माइनस वन से लेकर प्लस वन के बीच में, यदि आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा, ये आपके पास आएगा जीरो पॉइंट समथिंग, तीन से सौ में डिवाइड कर दो तो छः कुछ सिक्स के आसपास कुछ भी आएगा, जीरो पॉइंट सिक्स मान लो या जीरो पॉइंट सेवन मान लो, व्हाटएवर जो भी है, तो ये आपके पास इतना आएगा। और ध्यान, ध्यान से देखिए माइनस वन बाई थ्री जो होता है वो माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में हुआ करता है। मतलब ये जो सीरीज़ आपके पास में है यहाँ पे माइनस वन बाई थ्री जो है that is less than one, okay, that is less than one. या, अ, मॉड ऑफ आर ले लो तो मॉड ऑफ आर कितना आएगा इसका, वन बाई थ्री जो है वो वन से छोटा है, वन से छोटा है तो ये सीरीज़ कैसी होगी, ये जो सीरीज़ आपकी बनेगी कैसी बनेगी, कन्वर्जेंट बनेगी। ये सीरीज़ कैसी बनेगी, कन्वर्जेंट बनेगी। Okay, so this series is convergent, इस सीरीज़ का क्या होगा, ये कन्वर्जेंट होगी। चलिए नोट कर लीजिए। ओके, देखिए नेक्स्ट देखते हैं अगली टाइप ऑफ, अगला जो टाइप ऑफ, अ, सीरीज़ होती है, सीरीज़ टेस्ट होता है जिसको हम बोलते हैं हाइपर हार्मोनिक और पी सीरीज टेस्ट, ठीक है ना। तो जो हाइपर हार्मोनिक या पी सीरीज टेस्ट होता है इसमें आपके पास एक सीरीज दी जाएगी इस तरीके की, एक इन्फाइनाइट सीरीज रहेगी जिसमें आपके पास sigma one upon N to the power P, ठीक है ना। पी यहाँ पे आपके पास में कांस्टेंट रहेगा और एन की वैल्यू है one two three four five six बदलती जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आप यदि एन की वैल्यू यहाँ पे, एन की वैल्यू वन है, पी की वैल्यू टू ले लो तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन वन का स्क्वायर और प्लस वन अपॉन टू का स्क्वायर प्लस वन अपॉन थ्री का स्क्वायर। इस तरीके से ये सीरीज़ आपके पास में बनती जाएगी। अब देखिए इसमें रूल क्या है, इसको पहचानना बहुत आसान है। इस तरीके की सीरीज़ दी गई है one upon N to the power P, इसको पी सीरीज़ भी बोलते हैं। तो अगर पी की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो आँख मूंद करके लिख दीजिए कन्वर्जेंट, और अगर पी की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू वन है तो ये सीरीज़ क्या होगी, डाइवर्जेंट। ओके, बस इसमें दो ही चीज़ें आपको याद रखनी है, P is greater than one then series is convergent, और पी की वैल्यू लेस देन वन के साथ इक्वल टू वन भी है। ओके, लेस देन वन के साथ इक्वल टू लेस और इक्वल टू, तो सीरीज क्या होगी, डाइवर्जेंट होगी। याद रखिएगा इक्वल पर भी सीरीज जो बनेगी आपकी डाइवर्जेंट बनेगी। चलिए देखिए जैसे पहला ही एग्जाम्पल आपके सामने है, series one plus one upon two की पावर थ्री, वन अपॉन टू की पावर वन बाई थ्री है, प्लस वन अपॉन थ्री की पावर वन बाई थ्री है। तो देखिए यहाँ पर एन तो है और जो पावर पी है कितनी है, वन बाई थ्री है, तो उसको मैं लिख सकता हूँ one upon, power one by three. तो जो सीरीज़ आपके पास दिख रही है वो किस प्रकार की सीरीज़ दिख रही है, series equals to one upon N to the power P, और यहाँ पी की वैल्यू कितनी है वन बाई थ्री, जो कि वन से क्या है, कम है, और वन से कम होने पर कैसी सीरीज़ होती है, डाइवर्जेंट। तो इसका करेक्ट आंसर है ये कैसी सीरीज होगी, डाइवर्जेंट होगी। चलिए देखते हैं अगले टाइप ऑफ सीरीज। तो यहाँ पे दी गई one plus one upon two plus one upon three plus one upon four. अब यदि यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर कितना है, वन की पावर वन है, यहाँ पर टू की पावर वन है, यहाँ पर थ्री की पावर वन है। तो ये सिग्मा जो सीरीज़ का फॉर्म बन रहा है वो बन रहा है sigma one upon N to the power P, और यहाँ पर पी इक्वल्स टू वन है। तो आपको मैंने बताया था कि अगर पी की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू वन होती है तो ये क्या होती है, डाइवर्जेंट। तो फिलहाल इस सीरीज़ का आंसर क्या होगा, ये होगी डाइवर्जेंट। ओके, नेक्स्ट देखते हैं one plus one upon two square. तो मैं नीचे इसके क्या लिख सकता हूँ, one plus one upon square, one square plus one upon two square plus one upon three square. तो सीरीज का फिर से फॉर्मेट बन गया sigma one upon n to the power p, और जो पी की वैल्यू यहाँ पे स्क्वायर है, ओके, पी यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, and p is greater than one, तो ये सीरीज़ कैसी होगी, ये सीरीज़ होगी आपकी कन्वर्जेंट। ठीक है, अगली सीरीज़ देखिए, वन के नीचे कुछ नहीं है तो इसको वन की पावर के लिख दीजिए, टू की पावर के, थ्री की पावर के, मतलब ये क्या हो जाएगा sigma one upon n to the power k. और क्वेश्चन में खुद बोला गया है कि के की वैल्यू वन से बड़ी है, और के की वैल्यू अगर वन से बड़ी होती है तो ये सीरीज़ क्या होती है, के की वैल्यू वन से बड़ी होने पर ये होती है कन्वर्जेंट। तो इसका आंसर भी क्या होगा, ये कन्वर्जेंट होगी। तो इस तरीके से ये सिंपल आप जो है पी टेस्ट लगा करके आप जो है आप सीरीज़ को पता लगा सकते हो, पी सीरीज़ टेस्ट को पता लगा सकते हो कि कौन सी सीरीज़ कन्वर्जेंट है और कौन सी सीरीज़ डाइवर्जेंट है। ओके, तो देखिए नेक्स्ट टाइप ऑफ टेस्ट की बात करता हूँ, इसको बोलते हैं हम COMPARISON_TEST। इसमें कंपैरिजन इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम इसमें दो प्रकार की सीरीज़ की तुलना करते हैं। जो एक टेस्ट, एक सीरीज़ तो आपकी मेन सीरीज़ जो आपको एज ए क्वेश्चन दी रहेगी, दूसरी सीरीज़ जिसको आप खुद बनाओगे थोड़ा सा टेक्निकली उसको बोलोगे आप COMPARISON सीरीज़ बोलोगे या उसी को ऑक्सिलरी सीरीज़ बोलोगे, वो यहाँ पर बनाओगे। और एक बात ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा आती है, ओके, हर तरीके के GIC, UP, TGT, PGT में ये थोड़ा ज़्यादा आती है, इसका ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये जो होता है इसको इसमें यूज़ करेगा पी टेस्ट का, मतलब अभी जो हमने पी टेस्ट पढ़ा है, है ना, जो आपके पास फॉर्मूला आया था sigma one upon n to the power p में आपको मैंने बताया था डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट, उसका इस्तेमाल होगा। तो भाई क्या होता है देखो, if sigma U N and sigma V N, sigma V N कैसे बनाओगे, सिग्मा यू एन से ही बनाओगे, अभी मैं बताऊंगा, जो कि वी एन की हेल्प, यू एन की हेल्प से निकलेगी। ये मैंने लिख रखा आपकी मदद के लिए कि जो सिग्मा वी एन है वो यू एन की हेल्प से मतलब निकलेगी। Okay, series of positive terms, यहाँ पे पॉजिटिव टर्म्स की सीरीज़ है, याद रखिएगा। तो ये जो आपके पास रूल लगेगा ये किसके लगेगा, पॉजिटिव टर्म्स की सीरीज़ के लिए लगेगा। और अब इसके बाद यू एन और वी एन के निकालने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर आप जो है limit n tends to infinity V U N upon V N निकालोगे। Okay, U N upon V N निकालोगे। और इसको ये जो है अगर ये फाइनाइट आता है, अगर ये क्या आता है, फाइनाइट आता है, फाइनाइट आता है साथ ही साथ नॉन जीरो फाइनाइट आता है, अगर नॉन जीरो आता है देन अगर फाइनाइट आता है तो आप बात कर पाओगे कि ये कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है, और फिर कैसे कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। इसके बाद अगर ये फाइनाइट आता है तो आप सिग्मा यू एन को देखो, किसको देखो, इसके सिग्मा को, मतलब इसका सम ऑफ एन टर्म्स का जो है उसको देखो, sigma U N. Okay, sigma U N को देखो कि क्या सिग्मा यू एन जो है <clears throat> सिग्मा यू एन कन्वर्जेंट है कि डाइवर्जेंट है। अगर सिग्मा यू एन कन्वर्जेंट होगा तो सिग्मा वी एन भी क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा। If sigma, sigma U N and sigma V N behave alike, मतलब यदि सिग्मा यू एन यहाँ पे कन्वर्जेंट है तो सिग्मा वी एन भी क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा। क्लियर है ना। तो सिग्मा यू एन होने पर सिग्मा वी एन भी कन्वर्जेंट होगा, और अगर सिग्मा यू एन डाइवर्जेंट है तो सिग्मा वी एन भी क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। तो यहाँ पर मैंने लिखा है then sigma U N and sigma V N behave alike. Okay, the test series, the test series मतलब ये जो सीरीज जो हम खुद से लिए हैं इस सीरीज को टेस्ट करने के लिए, COMPARISON_TEST लगाने के लिए, sigma V N of the COMPARISON_TEST, COMPARISON_TEST में इस सीरीज को हम क्या बोलते हैं, ऑक्सिलरी सीरीज। क्या बोलते हैं इसको, ऑक्सिलरी सीरीज। अब हम आपको बता देते हैं कि ऑक्सिलरी सीरीज को मानते कैसे हैं। तो ऑक्सिलरी सीरीज को मानने के लिए हम लेते हैं वी एन जो सीरीज होती है that is equal to highest power term of the numerator in U N. मतलब जो यू एन है, जो यू एन सीरीज आपके पास दिख रही है उसका हाईएस्ट पावर टर्म आपको ऊपर लेना पड़ेगा, और highest power term in the denominator of U N, जो हाईएस्ट पावर टर्म है डिनोमिनेटर का वो लेना पड़ेगा। इस तरीके से ये आपकी कंपैरिजन सीरीज बन जाएगी। ठीक है, तो यू एन का जो बिहेवियर होता है वही वी एन का बिहेवियर होता है। ठीक है, अब आइए इनके क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे सॉल्व होंगे। ओके, तो एग्जांपल करने के पहले एक बार फिर से मैं समराइज़ कर देता हूँ COMPARISON_TEST कैसे लगाते हैं। जैसे आपके पास कोई क्वेश्चन दिया रहेगा, वो क्या रहेगा, वो सिग्मा यू एन रहेगा, और सिग्मा यू एन से ही आप सिग्मा वी एन निकालोगे। वी एन मैंने बता दिया, सिग्मा जो वी एन निकलेगा वो क्या रहेगा, highest power of numerator, highest term of numerator upon highest term of the denominator. Okay, इस तरीके से आप निकालोगे। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, limit n tends to infinity U N upon V N को सॉल्व करना है और ये देखना है कि फाइनाइट आता है कि नहीं आता है। अगर ये फाइनाइट आ जाता है, साथ ही साथ नॉन जीरो आ जाता है, तो यू एन और वी एन का जो बिहेवियर होगा वो एलाइक होगा। तो आपको यहाँ पर किसका पी टेस्ट लगा करके, हाँ यहाँ पे मैं थोड़ी सी बात बताना भूल गया था। अब यहाँ पर आपको पी टेस्ट लगा करके सिग्मा वी एन का नेचर चेक करना है, लिमिट एन टेंड्स टू, मतलब आपको यहाँ पे limit n tends to infinity sigma V N यहाँ पे चेक करना है कि उसका नेचर क्या है। जो सिग्मा वी एन का नेचर आएगा वही सिग्मा यू एन का नेचर होगा, और सिग्मा यू एन ही अपना क्या था, क्वेश्चन था, तो वही सिग्मा यू एन का नेचर आएगा, इसलिए इसको बोलते हैं COMPARISON_TEST। वी एन मैंने बता दिया है। आइए एक क्वेश्चन करते हैं, उससे ये कंसेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। चलिए ये देखिए आपके पास एस एन है, आपको इन्फानाइट टर्म्स तक का सम फाइंड करना है इस सीरीज़ का, और आपके पास सीरीज़ दी गई है dot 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 n plus one N square. यदि आपको ये नहीं भी दिया है तो आप बना सकते हैं, हालाँकि दिया रहता है।
तो आपके पास ऊपर की सीरीज़ क्या है? N plus one upon n square. तो ये आपके पास क्या है? आपके पास बन गया है यू एन. क्या बन गया है? U n. So u n equal to है n plus one upon n square. अब यहाँ से वी एन बनाइए। तो मैंने वी एन बनाने के लिए क्या बताया कि ऊपर का हाईएस्ट टर्म लेना है, तो ऊपर का हाईएस्ट टर्म क्या, हाईएस्ट पावर का टर्म एन है, तो ऊपर की हाईएस्ट पावर का टर्म है एन एन है, और नीचे की हाईएस्ट पावर का टर्म क्या है? एन स्क्वायर। तो फाइनली आपके पास कितना आ गया? वन अपॉन एन आ गया है। चलो बट मैंने यहाँ पे डायरेक्टली सॉल्व कर दिया। अब आप क्या बनाओ? U n upon V n बनाओ। तो u n upon V n equal to n plus one upon n square into n square upon n. इसको आप एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कैंसिल कर दोगे, ओके, डिवाइड करने पर n plus one upon n आ चुका है। अब लगाइए limit n tends to infinity u n upon V n. तो सॉल्व करने पर देखिए वन अपॉन इन्फिनिटी वन आ गया। मतलब इस क्वेश्चन को हम आगे बढ़ा सकते हैं, COMPARISON_TEST अब हम लगा सकते हैं। तो COMPARISON_TEST लगाने के लिए हम क्या लेते हैं, हम सिग्मा वी एन लेते हैं यहाँ पे। ओके, देखिए हम सिग्मा वी एन लेंगे, <clears throat> यस, ये सिग्मा वी एन लेंगे हम। ओके, तो सिग्मा वी एन लेंगे। सिग्मा वी एन की वैल्यू देखिए किस तरीके, सिग्मा वी एन हम निकाल चुके हैं। हमारे पास वी एन कितना था, n upon n square that is equal to one upon n. अब सिग्मा वी एन जो है हम सॉल्व करते हैं सिग्मा वी एन को, तो ये कितना आएगा, वन अपॉन एन। अगर इसकी हम पी सीरीज से कंपेरिजन करते हैं, तो यदि पी सीरीज से कंपेयर करें तो सिग्मा यहाँ पे क्या आता है, one upon n to the power p. देखिए ध्यान से, पी की जगह यहाँ पे कौन बैठा है, पी की जगह वन बैठा है, और पी की जगह यदि वन होता है तो वी एन कैसा होगा हमारे पास, डाइवर्जेंट होगा। तो वी एन क्या होगा हमारे पास, डाइवर्जेंट होगा। और एस वी एन डाइवर्जेंट है तो वी एन डाइवर्जेंट होने की वजह से ये यू एन होगा वो भी क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। तो वी एन डाइवर्जेंट होने की वजह से यू एन क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। ऑल टोटल जो आपको यहाँ पे सीरीज़ दी गई थी, ये फाइनली हमारी जो ये सीरीज़ बन रही है, तो इसका नेचर कैसा होगा बताइए जी, इसका नेचर जो होगा डाइवर्जेंट होगा। तो ये बहुत मज़ेदार है, मस्त तरीके से आप इसको टेस्ट को लगाओ और आंसर भी इसका बड़ी खूबसूरती से बड़े अच्छे से आ जाता है। चलो ओके, सो यहाँ की प्रैक्टिस अभी तक हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं और नेक्स्ट प्रैक्टिस जो है अगले लेक्चर में लेकर के आएंगे। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Have a nice day, bye bye.